हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम कमाल फारूक है। Technical Farooq चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों मैं यहाँ पे बात करने वाला हूँ कि आप अपने मोबाइल को फॉर्मेट कर दें और आपका एप्लीकेशन जो है उसको कुछ भी नहीं होगा। जी हाँ दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि अपना मोबाइल फॉर्मेट करें और आपका एप्लीकेशन जो है वो बचा रहे, आपको डाउनलोड नहीं करना पड़े, प्ले स्टोर से इंस्टॉल नहीं करना पड़े, तो ये वीडियो आपके लिए है। दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलिए। दोस्तों अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया तो इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका, और जो लोग नए हैं वो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और विजिट कर ले मेरे वीडियो को, ताकि आपको समझ में आ सके कि मैं किस टाइप का वीडियो बनाता हूँ। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हुए बताते हैं कैसे पॉसिबल है। दोस्तों सबसे पहले आपको प्ले स्टोर पे जाना होगा। प्ले स्टोर पे जाने के बाद से यहाँ पे आपको सर्च करना होगा App backup. जी हाँ दोस्तों, App backup जो है आप जैसे ही सर्च करेंगे तीसरे नंबर पे जो है application app backup and restore, इस पे आपको टैप करना होगा। इसके आइकन को आप अच्छे तरीके से देख लीजिए। आप चाहें तो प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं और नहीं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक इसका मिल जाएगा, आप वहां से भी इसे आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों सिंपली जब आप ये एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लेंगे तो आपको जाना है इस एप्लीकेशन पे। जैसे दोस्तों यहाँ पे एप्लीकेशन पे जाएंगे, दोस्तों एक चीज़ को आपको ध्यान में रखना होगा कि जब आप फॉर्मेट करने जाएं मोबाइल को तो उससे पहले ये काम आपको करना होगा, तो ज़्यादा बेहतर होगा। तो जैसे दोस्तों यहाँ पे app backup and restore application को ओपन करेंगे तो उसका इंटरफेस ऐसे ओपन हो जाएगा। आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, गो इट पे जाना होगा आपको, और गो इट पे जाने के बाद से आपको सिंपली जैसे ही ओपन होगा तो सारे एप्लीकेशन यहाँ पे नज़र आने लगेंगे। अगर आप चाहते हैं कि किसी एक एप्लीकेशन को यहाँ पे backup लेना, तो किसी एक एप्लीकेशन के सामने आप इसको टैप कर दें, टिक कर दें। और अगर चाहते हैं कि सारे एप्लीकेशन का backup लेना तो आपको सिंपली backup के सामने यहाँ पे टैप कर देना है। जैसे ही आप टैप करेंगे तो सारा जो है यहाँ पे आपके सामने backup जो है वो यानी कि सारा सेलेक्ट हो जाएगा। अब यहाँ पे सिंपली आपको backup पे टैप कर देना है। जैसे दोस्तों backup पे टैप करेंगे तो ये हमारा जो backup है कुछ ही सेकंड में ये backup ओके हो जाएगा। और उसके बाद से आपको सिंपली चलना है कहाँ, मैं इसके बारे में बताऊँ आपको। पहले ये backup कंप्लीट हो जाने दीजिए। बहुत जल्दी ये backup लेता है दोस्तों, लगभग वन पॉइंट थ्री जी बी का ये एप्लीकेशन है। और ये जो है ये हमारा backup जो है वो कंप्लीट हो गया दोस्तों हंड्रेड परसेंट, ठीक है। अब मुझे यहाँ पे बैक जाना है, यहाँ से भी मैं बैक चला जाता हूँ। दोस्तों जैसे हम बैक जाएंगे, अब मुझे क्या करना है कि इस एप्लीकेशन को यानी कि सारा एप्लीकेशन जो है वो backup में आ गया। अब मुझे जाना है फाइल मैनेजर पे। आप किसी भी मोबाइल के फाइल मैनेजर पे जाइए, ऑल फाइल पे जाइए। ऑल फाइल पे जाने के बाद से आप इसमें सर्च करें, यहाँ पे देखिए आपके सामने है मोबी यूसेज backup जी, ठीक है दोस्तों। इसको आपको यहाँ से कट करना है। आप जो भी यहाँ पे backup लिए हुए हैं आप यहाँ पे देख पा रहे हैं सारा backup यहाँ पे सामने नज़र आने लगेगा। अब आपको सिंपली यहाँ से सिलेक्ट करना है और सिलेक्ट करने के बाद से आपको यहाँ से कट करना है और कट करके आपको या तो पेन ड्राइव में ले लेना है या फिर आप चाहें तो अपने लैपटॉप या पीसी में ले लें और पीसी में लेने के बाद से अपने मोबाइल को फॉर्मेट कर दें। फॉर्मेट करने के बाद से फिर आप उस एप्लीकेशन यानी कि app backup and restore जो एप्लीकेशन है उसको वहाँ से कट करें और अपने मोबाइल में लेके सेव करके और एक एक करके आप सारा जो है backup आसानी से ले सकते हैं।
तो दोस्तों मैं यहाँ पे एक एप्लीकेशन अनइंस्टॉल करके और उसके बाद रीस्टोर करके दिखाता हूँ, जिससे आपको समझ में आ जाएगा कि कैसे किया जाता है। यहाँ पे एडफ्लाई एक एप्लीकेशन है, मैं इस पर टैप करता हूँ। टैप करने के बाद से यहाँ पे अनइंस्टॉल करता हूँ। देखते रहिएगा दोस्तों, यहाँ पे मैंने अनइंस्टॉल कर दिया, ठीक है। ये हमारे पास एप्लीकेशन जो है वो अनइंस्टॉल हो गया। अब मुझे डायरेक्ट चलना है app backup and restore पे। जैसे दोस्तों app backup and restore पे जाएंगे तो आपके सामने फिर वही जो एप्लीकेशन है यहाँ पे शो होने लगेगा, नज़र आने लगेगा। मैं यहाँ पे आपको दिखा दूँ तो उसके बाद से आप यहाँ से इसे रीस्टोर कर सकते हैं। ये देखिए एड फ्लाई, ठीक है। मैं यहाँ पे इस पर टैप करूँगा और टैप करने के बाद से रीस्टोर करूँगा। जैसे दोस्तों रीस्टोर करूँगा तो हमारे सामने एड फ्लाई जो है यहाँ पे कंटिन्यू करना होगा, यहाँ पे इंस्टॉल करना होगा। और ये हमारा एप्लीकेशन जो है, मैंने तो एक एप्लीकेशन अनइंस्टॉल करके इंस्टॉल किया। अगर आप चाहते हैं पूरा एप्लीकेशन यानी कि पूरा मोबाइल फॉर्मेट करके और सारे एप्लीकेशन को बचा लेना, फिर दोबारा आप उसे मोबाइल में लेके आ सकते हैं आसानी से, कोई दिक्कत नहीं होगा, कोई दिक्कत नहीं होगा, आसानी से आप उसे इंस्टॉल कर सकते हैं। तो मेरे पास एडफ्लाई जो एप्लीकेशन है वो आप देख पा रहे हैं, यहाँ पे मैंने इसे अनइंस्टॉल करके फिर यहाँ पे इंस्टॉल कर दिया। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं आपके सामने ये जो है एप्लीकेशन आ गया। तो ये बहुत ही आसान तरीका है दोस्तों। मेरी वीडियो आपको कैसी लगी, अगर अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना बिल्कुल नहीं भूलिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you, thank you so much.